दोस्तों, ये तो आप सभी लोग जानते हैं कि रावण माता सीता पर कुदृष्टि रखता था और इसी कारण उसने उनका अपहरण किया था। पर रावण के लिए ये कोई नई बात नहीं थी। रावण इससे पहले भी काफी सारी स्त्रियों के साथ इस तरह का पाप कर चुका था और काफी सारी स्त्रियां ऐसी थीं जो रावण द्वारा कुकर्म और बलात्कार का शिकार हो चुकी थीं। दोस्तों, आज की वीडियो में हम बताने जा रहे हैं तीन ऐसी ही स्त्रियों के बारे में। रावण अपनी पत्नी मंदोदरी की बड़ी बहन माया पर भी वासनायुक्त नजर रखा करता था। दरअसल माया भी मंदोदरी की तरह अत्यधिक रूपवती थी, पर उसकी शादी वैजनपुर के राजा संबर के साथ हो चुकी थी। और जब रावण संबर के यहाँ उससे मिलने गया और वो वहां पर माया का रूप देखकर उस पर मोहित हो गया और उसने कई प्रकार की बातें कर उसे फंसाने का प्रयास किया। लेकिन ये बात जब महाराज संबर को पता चली तो उन्होंने तुरंत रावण को बंदी बना लिया। हालांकि बाद में मंदोदरी के कहने पर उन्होंने रावण को छोड़ दिया, पर कुछ समय बाद शंबर और राजा दशरथ का एक भयंकर युद्ध हुआ और इस युद्ध में शंबर की मृत्यु हो गई। पर जब माया सती होने लगी तो रावण ने उसे अपने साथ चलने के लिए कहा, लेकिन माया ने ऐसा करने से मना कर दिया। लेकिन रावण नहीं माना और उसने वासना युक्त हो माया का सतीत्व भंग कर दिया। इससे माया अत्यधिक कुपित हो गई और उसने रावण को श्राप दिया कि आने वाले समय में उसकी मृत्यु एक स्त्री के कारण ही होगी। इसके बाद रावण ने अपनी कुदृष्टि का शिकार अप्सरा रंभा को बनाया। कहा जाता है कि विश्व विजय प्राप्त करने के बाद रावण स्वर्गलोक जा पहुंचा, तब वहां उसे रंभा नाम की अप्सरा दिखाई दी। कामातुर हो उसने रंभा को पकड़ लिया। हालांकि तब रंभा ने उसे बताया कि आप मुझे इस प्रकार से स्पर्श ना करें, मैं आपके बड़े भाई कुबेर के बेटे नल कुबेर के लिए आरक्षित हूँ, इसलिए मैं आपकी पुत्रवधू के समान हूँ। लेकिन रावण तो काम वासना से परिपूर्ण था और उसने रंभा की बात नहीं मानी और उसके साथ दुराचार किया। हालांकि बाद में जब ये बात नल कुबेर को पता चली तो उसने रावण को श्राप दिया कि अगर आज के बाद रावण ने किसी स्त्री को बिना उसकी इच्छा के स्पर्श किया तो उसके मस्तक के तुरंत ही 100 टुकड़े हो जाएंगे। इसके अलावा रावण ने वेदवती नाम की एक महिला के साथ भी इसी प्रकार का दुराचार किया था। कहा जाता है एक बार रावण अपने पुष्पक विमान से कहीं विशेष स्थान पर जा रहा था, तभी उसे एक अत्यधिक रूपवान और सुंदर स्त्री दिखाई दी। इस स्त्री का नाम वेदवती था, जो कि भगवान विष्णु को अपने पति रूप में पाने के लिए तपस्या कर रही थी। रावण उसके रूप पर मोहित हो गया और उसे अपने साथ चलने के लिए कहा, लेकिन जब वो नहीं मानी तो रावण ने उसके बाल पकड़े और उसके साथ दुराचार किया।
वेदवती इस बात से बेहद ही ज्यादा आहत हुई और उसने तुरंत अपनी देह त्याग दी। साथ ही रावण को श्राप दिया कि आने वाले समय में एक स्त्री के कारण ही उसके समूल कुल का नाश हो जाएगा। दोस्तों, रावण नंबर 1 का दुराचारी था और उसने कई अन्य महिलाओं के साथ भी इस प्रकार का कुकर्म किया था, जिसकी सजा अंत में उसे भगवान राम के हाथों मिली। दोस्तों, ऐसी और पौराणिक कहानियां जानने के लिए आज ही हमारा ये चैनल सब्सक्राइब कर लें।